नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। देखिएगा, हथेली की जो आकृति यहाँ पे दिखाई दे रही है, ये आकृति सबसे उत्कृष्ट आकृति होती है। हथेलियों की आकृति सात प्रकार की बताई गई है सामुद्रिक विज्ञान में, और उन सात प्रकार की आकृतियों में जो ये आकृति होती है, इसको सबसे उत्कृष्ट आकृति वाला हाथ बताया गया है, मानी पहला नंबर इसी का है और इसको कहते हैं दार्शनिक हाथ। ठीक है ना। इन लोगों के अंदर एक दो चीजें होती हैं। क्या होती है? एक तो इनके अंदर एक रिसर्च की सामर्थ्य होती है, दार्शनिक होते हैं, एक अनुसंधानकर्ता, एक शोध करने वाली जैसी प्रवृत्ति इनके अंदर होती है, रिसर्चर भी इनको कहते हैं। ठीक है ना। और ज़्यादातर चाहे कैसी भी स्थिति हो, सकारात्मक दृष्टिकोण रखने वाले होते हैं। अगर हम करियर का इनका मामला देखते हैं तो जिसमें मानसिक कार्य ज़्यादा किया जाता हो, जिस कार्य में मस्तिष्क का ज़्यादा प्रयोग होता हो, शारीरिक मेहनत थोड़ी कम होती हो और मानसिक मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती हो, वो काम है। और दूसरा, जिस कार्य में बोलने से ज़्यादा काम चलता हो, शारीरिक मेहनत कम करना पड़ता हो, उस कार्य में इनको कामयाबी मिलती है। अगर ये लोग बहुत ज़्यादा शारीरिक कार्य में चले जाएं तो न तो वो सुटेबल रहता है, न वो तरक्की देने वाला रहता है, न ये लोग उसमें कार्य ही या उन्नति ही कर पाते हैं। तो कहीं ना कहीं एक उत्कृष्ट हाथ है, एक अनुसंधान वाला, एक रिसर्च वाला हाथ है, एक दार्शनिक हाथ है। ठीक है ना। और कार्य के बारे में मैंने बता दिया। दूसरी चीज, हथेली की जो रंगत देख रहे हैं आप, ये बहुत सुंदर है। इसका मतलब है कि आने वाले समय में व्यक्ति का भाग्योदय बहुत सुंदर स्थिति में रहेगा। और सबसे अच्छा इनका समय कब से आ रहा है देखिएगा, थर्टी फाइव, पैंतीसवां वर्ष, अड़तीसवां वर्ष, इकतालीसवां वर्ष, बयालीसवां वर्ष, पैंतालीसवां वर्ष और सत्तावनवां वर्ष।
इन वर्षों में जब जब ये प्रवेश करेंगे अपने जीवन काल में, तब तब इनको गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और इनको जो है इन वर्षों में बड़ी सतर्कता से पूरा जो है उसका लाभ लेना चाहिए, क्योंकि ये वर्ष इनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पैंतीसवां, अड़तीसवां, इकतालीसवां, बयालीसवां, पैंतालीसवां, पैंतालीसवें में तो पूरा भाग्योदय है इनका, भाग्य पूरी तरह से उदय हो रहा है। और दो बार भाग्योदय की स्थिति है, एक पैंतालीसवें वर्ष के आसपास और एक सत्तावनवें वर्ष के आसपास। ये तो भाग्योदय है ही है, अपनी चरम पे रहेगा, अपनी पीक पे रहेगा, ठीक है ना। अब इनके हाथ में एक बहुत बड़ा राजयोग बना हुआ है, जिसको सामुद्रिक विज्ञान में सबसे ज्यादा महत्ता दी गई है, और वो है बुद्धादित्य राजयोग। लेकिन बुद्धादित्य राजयोग अभी ढाई वर्षों तक इनका बृहस्पति दुष्परिणाम की अवस्था में ले जा रहा है। क्या कर रहा है ये मैं बताता हूं, पहले बुद्धादित्य राजयोग बताता हूं। किससे बनता है? बुध से और आदित्य से, और इसमें मुख्य भूमिका कौन निभाता है? देवगुरु बृहस्पति। ठीक, तो यहां पे कैसे बन रहा है और क्यों अभी बृहस्पति उसका परिणाम नहीं निकलने दे रहा है, ठीक है ना, वो भी बताता हूं। देखिएगा, इनकी अगर ये कनिष्ठिका उंगली देखें हम, लिटिल फिंगर किस तरफ झुकी हुई है, यहाँ पे झुकी हुई ये सूर्य की उंगली की तरफ, आदित्य की उंगली की तरफ। इसको हम क्या कहते हैं? रिंग फिंगर कहते हैं आजकल की भाषा में। वैसे इसको संस्कृत में, हिंदी में अनामिका कहा गया है, जिसका कोई नाम ना हो, अनामिका, ठीक है ना। तो ये इस तरफ झुकी हुई है, इसका मतलब क्या है? धन कमाने की ललक बहुत ज्यादा है और रहेगी। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है, ये इसके पहले पौरवे तक पहुंच चुकी है। जब ये सुंदर अवस्था में कैसे भी हो, इसके पहले पौरवे से ऊपर हो, इस उंगली के यहां से ऊपर हो, तो ये बहुत अच्छा माना जाता है, बहुत उत्कृष्ट माना जाता है। अगर ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में बिजनेस करता है या उससे संबंधित कोई कार्य करता है, तो ये उत्कृष्ट व्यापारी बन जाता है जीवन में। बहुत धक्के खाने पड़ते हैं, बहुत अब जीवन में ऐसी स्थिति देखता है ये व्यक्ति की, एक बार को सोचता है कि यार छोड़ दो सब कुछ, कुछ नहीं होने वाला। लेकिन उसी चीज से उठकर ये व्यक्ति सोने की तरह तप करके चमकता है, उत्कृष्ट व्यापारी बनता है। अगर ऐसा व्यक्ति कोई भी हो जो वीडियो देख रहा हो, ध्यान से देखिए। अगर नौकरी कर रहा हो, चाहे प्राइवेट हो चाहे सरकारी नौकरी हो, ये अधिकारी लेवल का व्यक्ति होता है और अपने जीवन काल में उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति होता है। किन कारणों से? दो कारणों से, सिर्फ दो कारणों से। क्या कारण है दोनों देखिएगा। एक तो है अपने बलबूते पे कुछ करने वाला गुण, इनके अंदर जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ये डेवलप होता जाएगा और वो बड़ी अच्छा फल देगा। दूसरा, इनकी कम्युनिकेशन स्किल्स, इस कम्युनिकेशन स्किल्स के बदौलत ये व्यक्ति जो है बहुत बड़ी उत्कृष्ट अवस्था में पहुँचता है। ठीक, अब मैंने बुद्धादित्य योग का एक छोटा सा नमूना दिखाया है, अभी और देखिएगा। अब इनका बुद्ध का पर्वत देखिएगा, बहुत सुंदर स्थिति में है। जब बुद्ध का पर्वत इस प्रकार से हो तो सबसे पहला प्रभाव देता ये आपकी वाणी पे। ऐसे व्यक्ति की वाणी बहुत अच्छी रहती है, ठीक है ना। कहाँ पे क्या बोलना है, किस प्रकार से बोलना है, कब अपनी बातों को सही तरीके से रखना है, किसके सामने रखना है, कैसे रखना है, उस योजना बनाकर ऐसा व्यक्ति अपनी बातों को रखता है। दूसरी बात, हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला ये व्यक्ति होता है, क्योंकि बुद्ध इसी का मालिक है। एक चीज है ऐसे लोगों के लिए जरूर कहूँगा, अगर आपका बुद्ध मजबूत है तो योजना बनाकर चलें, तभी आपको लाभ होगा। अगर बिना योजना के चलेंगे तो आप हमेशा हानि की स्थिति में रहेंगे। दूसरी बात, ऐसे लोगों के अंदर एक गुण और होता है, ये लोग जो भी कार्य प्रारंभ करते हैं उसको कभी भी अधूरे में नहीं छोड़ते हैं, पूरा अवश्य करते हैं। अब आप देखेंगे तो आपकी हथेली में बुद्ध सही रूप से विकसित अवस्था में है। आप मनोवैज्ञानिक क्षेत्र में भी माहिर हैं। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है ये आप अच्छी तरह से जानते हैं और व्यापारिक कार्यों में बुद्ध की तरफ से विशेष सफलता की प्राप्ति है। अब यहाँ पे देखेंगे ये लालिमा लिए हुए भी है और इसको दबाएँगे तो लचीला भी है, मानी ठीक समय की तलाश है आपको और समय का पूरा पूरा उपयोग करने में आपको दक्षता हासिल है, आप दक्ष हैं। तो ये हुआ बुद्ध। अब आदित्य की ओर चले, इनकी उंगली देखें तो ये पूरी तरह से झुकी हुई है और इस तरफ झुकाव है इसका, किसकी तरफ? शनि ग्रह की उंगली की तरफ। ये भाग्य स्थान भी है और शनि का स्थान भी है, ठीक है। इसका इस तरफ झुकना क्या बताता है कि व्यक्ति के अंदर यश पाने की चाह है, प्रसिद्धि पाने की, नेम फेम पाने की चाह है और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, अपने कार्यों में फैलाव हो जाए, एक ब्रांड बनकर उभरा जाए, ये व्यक्ति के अंदर ललक भी है। और ये नेचुरल है क्योंकि सूर्य के नेचुरल गुण हैं, ये दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देखेंगे तो ये आपकी कौन सी उंगली है? इंडेक्स की फिंगर है, जिसको हम तर्जनी कहते हैं, ठीक है ना। अब इससे बड़ी है ये सूर्य की उंगली और मिडिल फिंगर से छोटी है। तो ऐसा व्यक्ति चीजों में रिस्क लेने की ताकत रखता है, चीजों में जोखिम उठाने की ताकत रखता है और उस रिस्क लेने में, उस जोखिम उठाने में कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिरकर पुनः उठने की ताकत भी रखता है, जिसको हम हिम्मती स्वभाव कहते हैं। क्या कहते हैं? हिम्मती स्वभाव। अब कैसे बनता है भैया बुद्धादित्य राजयोग? देखिएगा, जब ये उंगली इस प्रकार से इसके पहले पौरवे तक आ जाए, ये सूर्य की उंगली बृहस्पति की उंगली से बड़ी हो, मिडिल फिंगर से छोटी हो और बृहस्पति का पर्वत पुष्ट और सुंदर हो, जो यहाँ पे नहीं है। बृहस्पति का पर्वत क्या है? साधारण अवस्था में है। तो इसलिए अभी आपको क्या नहीं मिल रहा है? बुद्धादित्य राजयोग का फायदा एक परसेंट भी नहीं है, एक परसेंट भी नहीं है। जो है वो अपने कार्य और कर्मों के अनुसार मिल रहा है आपको, ग्रहों के अनुसार आपको कोई फायदा नहीं मिल रहा है। ये एक्यूरेट है, चाहे आपके जन्म पत्रिका में कितने भी अच्छे ग्रह हैं, मैं नहीं जानता हूं जन्म पत्रिका को, कितना भी अच्छा फायदा दे रहे हैं, लेकिन हथेली प्रैक्टिकल, क्योंकि ये कर्म कुंडली है, ये प्रैक्टिकल बता रही है कि जो होने वाला है वो बहुत बड़ा होने वाला है, लेकिन जो संघर्ष झेला है वो भी बहुत बड़ा झेला है, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या होता है कि जब ये बड़ी होती है यहाँ तक, ये बड़ी होती है इससे और इससे छोटी होती है, ये पुष्ट होता है, तो ये बुद्धादित्य राजयोग बनाता है। अब प्रैक्टिकली तो बन गया, क्योंकि ये तो अपने समय पे पुष्ट होंगे, लेकिन इन इन्होंने तो बन बना लिया। तो ऐसा व्यक्ति 99.9% मामले में सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य पाता है। अगर एक परसेंट किसी परिस्थितिवश ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य ना पाया, तो फिर ये व्यक्ति व्यापार की तरफ जाता है और व्यापार में उत्कृष्टता पाता है, व्यापार के कारण जाना जाता है और व्यापार के कारण इस व्यक्ति की पहचान बनती है। अब सरकारी नौकरी में हो तो किन क्षेत्रों में? बृहस्पति से संबंधित क्षेत्रों में। कौन से क्षेत्र हैं?
शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में व्यक्ति अगर मेहनत करे, प्रयास बहुत ज़्यादा करे, तो निश्चित ही व्यक्ति को लाभ होता है, नहीं तो व्यापार में जाता है व्यक्ति। अब यहाँ पे दो ग्रह हैं बुधादित्य राजयोग को जो आने नहीं दे रहा है, और तीसरा आपका करियर और धन की ऊर्ध्व रेखा। अब ये जब इस तरफ देखता है क्रूर ग्रह की तरफ, तो परिवार को लेके कोई न कोई चिंताएँ बनाए रखता है। और यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा दो वर्ष नहीं तो अट्ठारह महीने तक ये परिवार को लेके थोड़ी सी चिंताएँ रखेगा। और कुछ और चीज भी दे रहा है, देखिएगा जब ये थोड़ा सा भी कमजोर होता है ना, इस तरह से साधारण अवस्था में रहता बैठा रहता है ना, तो व्यक्ति के अंदर भी थोड़ी सी साधारणता देता है, सामान्य व्यक्तित्व की ओर व्यक्ति को ले जाता है। और ऐसे में जो हमारे जीवन में सबसे शुभ या जरूरी है उन चीजों में कमी करता है। जब बृहस्पति ऐसा हो, आपके पास कितना भी अच्छा नॉलेज है, कितना भी अच्छा ज्ञान है, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है। अगर मिल भी गया, व्यक्ति उस प्लेटफॉर्म को सही से यूज नहीं करता है। ऐसे में कहीं ना कहीं जो विवाह है, दाम्पत्य जीवन है, उसका जो चरम सुख का भोग है, उसके बीच में ये परिस्थितियाँ खड़ी करने का कार्य करता है, कोशिश करता है। संतान को लेके भी कहीं ना कहीं चिंताएँ देता है और पैतृक संपत्ति का व्यक्ति को वो लाभ नहीं मिल पाता है जो मिलना चाहिए। और सभी प्रकार के सुख है और धन को लेके भी कहीं ना कहीं बरकत की कमी करता है। ऐसे में व्यक्ति एक लेवल पार करके दूसरे ऑर्बिट में नहीं पहुँच पाता है, वो कहीं ना कहीं रोकता है चीजों को। और कभी-कभी व्यक्ति अपने आप को अकेला महसूस भी करता है। तो बृहस्पति को हल्का बस ठीक करने की आवश्यकता है। यहाँ पे बाकी चीजें मैंने राजयोग के बारे में आपको बता दिया कि बहुत बड़ा है। अब यहाँ पे आदित्य पे आओ। सूर्य एक सही तरह से ऊर्जा प्रोवाइड वास्तविक रूप में नहीं कर पा रहा है। क्यों नहीं कर पा रहा है? ऐसे में देखिएगा, जो आप मेहनत करते हैं, जितना आप परिश्रम करते हैं, उस मेहनत का, उस परिश्रम का जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पाता है।
इस बात का ध्यान रखना। दूसरा, जो प्रयास आपके द्वारा किए जाते हैं उन प्रयासों में पूरी सफलता आपको अर्जित नहीं हो पाती है। ऐसे में जो आपके अंदर योग्यता होती है, जो आपके अंदर क्वालिटी होती है, उस तरह से चीज़ें उभर कर पूरी तरह से नहीं आ पाती हैं, निखर के नहीं आ पाती हैं। एक सहजता से, एक सरलता से ऐसे में व्यक्ति को रास्ता नहीं मिल पाता है। और सूर्य जब सही से ऊर्जा नहीं दे पा रहा हो तो चाहे शारीरिक हो या मानसिक जो स्वास्थ्य है वो एक बेहतरीन रहना चाहिए, उसमें कमी लाता है। जो जीवन की वास्तविक खुशहाली है, जो जीवन का उत्साह है, जो उसकी ऊर्जा है, इन तमाम आयामों पे ये प्रभाव देता है। अब इसको एक एक्यूरेट तरीके से ठीक कैसे किया जाए, इसके लिए बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करने की आवश्यकता नहीं है। मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया आपको दे रहा हूँ, उसको प्रॉपर तरीके से आप करिएगा। उससे क्या होगा, तीन से चार महीने तक करिएगा, आप देखेंगे कि आपके जो शारीरिक चक्राज है, चक्र हैं, वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएँगे और उसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलने बैठ जाएगा। फिर चाहे शारीरिक हो या मानसिक स्वास्थ्य हो, जीवन की खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, इसकी ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ बनी रहेंगी। अब यहाँ पे देखिएगा, एक चीज़ जो सबसे बड़ी दिख रही है, उस चीज़ को देखो, करना न करना आपका काम है, लेकिन बताना मेरे काम है। जिस प्रकार से दिखाई दे रही चीज़, अगर इस छोटी सी चीज़ को आप कर सकते हैं तो आपके जीवन के तमाम कन्फ्यूजन, तमाम उतार चढ़ाव, तमाम प्रकार का संघर्ष, तमाम प्रकार की दुविधा, ये सब निकल जाएगी और आप तरक्की को पाकर मनी एक लेवल पार करके दूसरे ऑर्बिट में पहुंच जाएंगे। जो तरक्की का मूल उद्देश्य है, जो सफलता का द्योतक है, वो चीज क्या है देखिएगा। आपका बृहस्पति क्रूर ग्रह शनि की तरफ देख रहा है, हथेली में रेखाओं का एक जाल बन रहा है और जो आपकी ऊर्ध्व रेखा है ये टूट टूट कर आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं आपके जीवन में पितृदोष की स्थिति आ गई है। आपने क्या करना है इसके लिए कि जब ये श्राद्ध पक्ष आता है, पितृपक्ष आता है, आपके जो कुल के पुरोहित होंगे, ब्राह्मण देवता होंगे, तो अपने पितरों के निमित्त गंगा किनारे, अब मेरे को दो, दो तीन जगह मालूम है, बाकी आपके कुल पुरोहित बता देंगे। तो उनके निमित्त आपको चाहे हरिद्वार में नारायण शिला है, चाहे इस भूमि में जो बैकुंठ धाम जिसको कहते हैं, इस भूमि का बैकुंठ धाम भगवान बद्री विशाल में, बद्री नारायण में जो ब्रह्म कपाली है, आ, जो है अलकनंदा के किनारे और यहाँ पे गंगा के किनारे, तो उसमें आप अगर आप नारायण बलि करें, नारायण बलि अपने पितरों के निमित्त अपने कुल पुरोहित के द्वारा, अगर कुल पुरोहित ना हो तो किसी अच्छे ब्राह्मण के द्वारा, कर्मकांडी ब्राह्मण होना चाहिए, उसके द्वारा अगर करवाएँ तो आपके जीवन से पितृदोष हट जाएगा और तमाम प्रकार के आपके जीवन में उनका आशीर्वाद लगेगा। अब देखें यहाँ पे वर्तमान स्थिति में देखिएगा, आगे तो बहुत अच्छी स्थिति आ रही है। अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो बहुत ही बढ़िया जो है स्थिति दिखाई दे रही है। यहाँ पे देखेंगे तो दो रेखाएँ बृहस्पति से बृहस्पति से प्रभावित होकर सूर्य की ओर आ रही हैं। इससे बड़ी कोई चीज नहीं हो सकती है। जब ये सूर्य की तरफ आती है तो इसका मतलब होता है कि आगे चलकर आपका उठना बैठना बहुत बड़े लोगों के साथ होने वाला है, मानी समाज के बहुत बड़े प्रतिष्ठित लोगों के साथ आपका जुड़ाव होने वाला है और जिसका लाभ आपके जीवन में जबरदस्त रहेगा। दूसरा, भौतिकता से ज़्यादा आध्यात्मिक जो आपका बल है, जो आपका आभा मंडल है, जो उसकी ताकत है, वो आपके अंदर आपके पंच तत्व अपने में धारण करने वाले हैं और आप अपने को जान जाएँगे आप कौन हैं, आपका जीवन में जन्म लेने का उद्देश्य क्या है, आप क्या करने आए हैं, ठीक है ना। आपको आत्म साक्षात्कार के लिए कहीं बाहर नहीं जाना पड़ेगा, आप अपने आप को खुद जान जाएँगे, ठीक है ना। ये स्थिति दिखाई दे रही है। ये रेखा जैसे जैसे प्रबल होगी वैसे वैसे इसका लाभ बहुत अच्छा मिलेगा और बहुत जल्दी ये प्रबल होने वाली है। इस रेखा के बारे में एक शास्त्रीय प्रमाण में देता हूँ। शास्त्रों में स्पष्ट कहा गया है, सो ऊर्ध्व रेखा विशेषेण राज्य लाभकारी भवेत, खंडिता दुष्ट फल प्रदा और क्षीणा क्षीण फल प्रदा। मानी अगर ये भाग्य की रेखा आपकी हथेली में स्पष्ट और सुंदर एक रूप में दिखाई दे रही हो, कोई रेखाएँ इसको काट न रही हो, हथेली में इस तरह से मकड़ जाला न बना हो, तो बहुत बड़ी लाभकारी होती है। आपके करियर में, आपके धन में पूरी तरह से स्थायित्व कर लेती है और आठों ऐश्वर्य आपको दिला लेती है। यदि ये खंडित हो जैसे आपकी है तो थोड़ा सा दुष्ट फल देती है।
मनी उतार चढ़ाव देती है, संघर्ष देती है। आपके अंदर जो क्वालिटी होती है, जो योग्यता होती है, वो आपके प्रयास होते हैं, वो पूरी तरह से निखर के उभर के नहीं आती हैं। और बिल्कुल क्षीण हो तो क्षीण फल देती है, उल्टा फल देती है, तो आपकी क्षीण नहीं है लेकिन खंडित जरूर है, मानी पूरी तरह से ठीक नहीं है। अब इसको कैसे ठीक करें, इसके लिए मैं दो तीन चीज़ें आपको दे रहा हूँ। एक तो दिव्य सूर्य क्रिया आप जरूर करें, जो सूर्य के लिए भी आपकी मदद करेगा, इस नेगेटिव ऊर्जा को ख़त्म करने के लिए भी मदद करेगा। और दूसरा मैं आपको एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ, जरूर करिएगा, आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। और तीसरा सबसे बड़े ग्रह के लिए मैं, जो बृहस्पति आपका अगर उत्तम हो जाए तो ये सब कुछ कर सकता है। किम कुर्वन्ति ग्रहे सर्वा यस्य केंद्रे बृहस्पति, पराशर ने तो स्वयं कहा है, ठीक है ना, पराशर ऋषि ने, कि और ग्रह कितने भी बलिष्ठ हो या कितने भी खत्म हो और ये ग्रह पुष्ट हो तो और ग्रह आपका कुछ नहीं कर सकते हैं। अगर ये पुष्ट और सुंदर हो तो आपके उसमें भी केंद्र वृत्ति हो जाएगा। तो मैं तीसरा आपको बृहस्पति का उपाय दे रहा हूँ, ये चीज़ करेगा तो आपको लाभ होगा। अब चलते हैं आपकी कुछ अन्य चीज़ों पे। यहाँ पे देखेंगे तो हृदय रेखा है और बृहस्पति से मिलन कर रही है। निश्चित तौर पे ये बता रही है कि बृहस्पति के गुण आ रहे हैं। बृहस्पति के ठीक होने पर चाहे आप जीवन में व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे कोई और काम करें, समाज में एक अच्छा जीवन आप व्यतीत करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं दिखाई दे रहा है। मस्तिष्क की रेखा देखें तो बहुत अच्छी है, बौद्धिक स्तर आपका बहुत अच्छा रहने वाला है और एक क्रिएटिविटी वाले व्यक्ति रहेंगे, क्रिएटिव बहुत ज़्यादा रहेंगे। लंबी और हवाई यात्राओं का आपका बहुत अच्छा लाभ मिलेगा, करेंगे, जिससे मन प्रसन्न रहेगा और खुशनुमा माहौल बना रहेगा। जीवन की रेखा देखेंगे तो ये इस प्रकार से आ रही है। एक बार निश्चित कह सकता हूं मैं इस जीवन रेखा को देख के दो बातें, बल्कि एक तो आप अपने जीवन काल में अच्छा खासा पैसा और अच्छी खासी प्रॉपर्टी जोड़ के इस दुनिया से जाएंगे। मानी लोग कहते नहीं यार बुड्ढा मरा तो लेकिन बहुत कुछ छोड़ के चला गया, ये इस प्रकार से है। दूसरा, घूमने फिरने का आपका जो शौक है, शौक पूरा होगा। माने कई लोग होते हैं ना, शौक तो सब लेके आते हैं जीवन में, लेकिन शौक पूरे नहीं होते। आप उन लोगों में से एक हैं जिनके शौक पूरे होते हैं, और वो भी विशेषकर घूमने फिरने का जो बहुत बड़ा शौक होता है, हंड्रेड परसेंट पूरे होते हैं। तीसरा, अपने जन्म स्थान से दूर ही आप उन्नति करेंगे। जन्म स्थान में रहकर आप केवल एक मामूली व्यक्ति बन के रह जाएंगे। इस बात का ध्यान रखना आप, ये चीज़ें निश्चित आपके हाथ में है। तीसरी चीज़, आपका ये जो रेखाएँ उभर रही है ना, आपको भाग्यशाली बना रही है। आगे चलकर इनकी वजह से आपका कोई काम नहीं रुकेगा, कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएँ हो जाएँगी, आपका काम चल जाएगा। दूसरी बात, आपको अपने जीवन काल में अपने मकान का सुख मिलेगा ही मिलेगा, प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा ही मिलेगा, मकान जरूर बनेगा। अगर आप सरकारी सुख की कामना करते हैं तो सरकारी सुख मिलेगा, राजनीति की कामना करते हैं तो राजनीति का भी, ये नहीं कह रहा हूँ नेता बनेंगे, लेकिन सुख मिलेगा, फायदे मिलेंगे। बिल्डिंग का काम हो, होटल का काम हो, इसका भी आपको फायदा मिलेगा। लेकिन एक चीज जरूर है, घर का सुख जरूर मिलेगा और राजनीतिक फायदा भी आपको जरूर मिलेगा, लेकिन तब मिलेगा जब ये स्पष्ट और सुंदर हो जाएँगे, ये निश्चित है। और भी रेखाएँ हैं लेकिन प्रबल नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखेंगे तो एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी बना रहेगा। शुक्र आपका बहुत अच्छा है, इसमें वर्टिकल रेखाएँ स्पष्ट दिखाई दे रही हैं। कार्य के प्रति जुझारूपन रहेगा, जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता तब तक छोड़ेंगे नहीं, और यही क्वालिटी आपको दूसरों से अलग बनाएगी। शुक्र का पर्वत सुंदर स्थिति में है, तेजोमय स्थिति में है, आपको भी ये तेजस्वी बनाएगा। आपका चेहरा भी बहुत सुंदर होगा, काला गोरा नहीं कह रहा हूं मैं, और सुंदरता आकर्षण आपके अंदर रहेगा। हर परिस्थिति को झेलने की ताकत देता हुआ शुक्र दे रहा है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान भी रहेगा, चाहे नई प्रकार का फैशन हो, नई प्रकार के कपड़े हो या नई प्रकार की कोई टेक्नोलॉजी हो। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ भी आपका आकर्षण रहेगा, चाहे लग्जरी जीवन हो या अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो। निम्न मंगल थोड़ा कन्फ्यूजन, थोड़ा उलझन और निर्णय लेने की ताकत में थोड़ी कमी कर रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे देखा जाए तो कई बार ये लगता है कि यार वास्तव में वो करना क्या चाहिए और किस तरफ हमें जाना चाहिए। तो इसके लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, करने की कोशिश करें, लाभ होगा। ऊपरी मंगल बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। एक पितृदोष का जरूर करिएगा और इसका उपाय मैं दे रहा हूँ, जरूर करिएगा। शनि भी आपका बहुत अच्छा है, आगे चलकर बड़ा लाभ दिखाई दे रहा है। थोड़ा सुबह उठने में आलस्य आ सकता है, इसकी तरफ ध्यान दें। सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, सूर्य के बहुत अच्छा रहेगा। बुध बहुत अच्छा है, इसका लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। चंद्रमा की स्थिति देखें तो हल्का सा अनबैलेंस है, तो इसके लिए भी मैं एक सुंदर सा उपाय दे रहा हूँ, करिएगा। यहाँ पे दो रेखाएं विकसित हो रही है। खुद की मेहनत और खुद के परिश्रम के बल पे आप जो है अपने जीवन काल में बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल करेंगे। ये तो बहुत अच्छा है आपका। दूसरा मैं ये बता रहा हूँ कि जो प्रारंभिक दौर है आपका, वो थोड़ा सा संघर्ष से, कठिनाइयों से भरा है, लेकिन उसी संघर्ष की बदौलत आप हर सुख को पाएंगे, हर सुख का भोग करेंगे। हथेली बहुत अच्छी है और उपाय दे रहा हूँ, उसको जरूर करें, आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।